आमबागर दुर्ग पर भगवा जंडे का मामला तूल पकड़ रहा है जहां मीना समाज दुर्ग पर भगवा के खिलाफ है महीं इस मामले को लेका राजस्थान के दो नेताओं के बीज जंग छिड़ गई है एक तरफ कॉंग्रेस विधायक रामकेश मीना और दूसरे तरफ सांसर किरोडिलाल मीना पहले तो ये समझी दोनों ही नेता मीना समाज से आते हैं लेकिन दोनों के बयान मेल नहीं खा रहे किरोडिलाल मीना ने रामकेश मीना के गिरफतारी की मांग उठाई है पन्ना मिया लग दिया तो यह साइजिस हो रही है समाज के खिलाप हिंदू के खिलाप हमारे पूरुजों के खिलाप हमारे सासकों के खिलाप मानिय मुखमांटती मुखिस अजिवकों ग्यापन देखैं जिसमें यह है कि हमारे केमले शिदु lei रामकेश मीरा भне भी उनभाएं भी और हिंदू परमपरा नरुवें जनम से मरन तक करते हैं, हमको पूरे देश में बदनाम करवा दिया, हमारी छवी दूमल हो गई, हम आहत हैं, हमारा अपमान किया गया है, और हमकी भावना को साथ बड़ी जबर्दस खिर्वार की गई है, सामाजिक सदभाव और सोहार्द को बिगाड़ा गया है, इसलिए ऐसे ML को गर्फता पूरे मामले के कहानी जो भी हो, लेकिन सनिष्टार टेवी पूरे मामले पर बड़ा सवाल उठा रहा है, सनिष्टार टीवी का सवाल, क्या दो धड़ों में बट गया मीना समाज, क्या कॉंग्रेस विधायक का बयान मीना समाज का अपमान है, मीना समाज के हिंदो होने पर क्यों उठा सवाल आखिर क्यों किरोडे लाल मिना ने दिया साजिश का नाम आमबागर दुर्ग पर जंडा भगवा होगा या नहीं ये तो बात की बात है लेकिन आमबागर दुर्ग से भगवा हटना बहुजन समाज का एक होना और आरेसस को चुनोती देना और किरोडे लाल मिना का रामकेश मिना की गिरफतारी की मांग उठाना ये बता चुका है कि समाज को दो धड़ों में बातने की कोशिश की जा रही है या फिर गे कहे कि मामले पर नेता राजनेतिक रोटियंस देक रहे हैं क्योंकि नेताओं के बयान ही मामले को छोटा और बड़ा बनाते हैं वैसे सवाल अकेले मिना समाज को नहीं सवाल ये है कि ये आखिर मिना समाज को धर्म के तराजू में क्यों तोला जा रहा है आने वाले दिनों में मामला राजितिक तूल चरूर पकड़ेगा लेकिन अगर समाज से जुड़े नेताओं के बयान ही मेले नहीं खाएंगे तो समाज को क्या संदेश जाएगा ये सोचने वाली बात है ब्यूरो रिपोर्ट सनिष्टाइट टीवी